शुबो नवब बर्षों, आमी देबारती तुमादे शुबाई के जानाई, शुबो नवब बर्षे, प्रिती ओ शुबेच्चा, शुबाई बचो टक हुब भालो काटू, शुबाई कुब शुस्तो थेको, भालो थेको तो आज मैं मेरी फर्स्ट हिंदी ब्लोग स्टार्ट करने जा रही हूँ, तो इसका रिजन यह है कि आप लोग को पता है कि मैं हादराबाद में रहती हूँ, तो यहाँ पे मेरा बहुत नन-Bengali friends है, तो उन लोग के लिए भी मैं कुछ वीडियो बनाना चाहती हूँ, तो इस इसलिए यह वीडियो है सब के लिए, तो आज जो बताने जाने हूँ कि पिछली बार बहुत सारा यादे आ रही थी कि कि पिछली बार इस टाइम हम लोग पूजा देने के लिए गह थे मंदिर, लेकिन इस बार तो मंदी नहीं जा पा रहे तो घर में ही पूजा देंगे, और यह जो रास्ता तुम आप लोग देख रहे हो ना, यह रास्ता जो है ना, यह एक मन्त पहले भी कितना फ्रावड़ रह करता था, मतलब बहुत सारा गारिया चलता था यहां से जैम होता था, लेकिन आभी देखके थोड़ा खड़ा भी लगता है कभी-गी जब आती हू बल्कनी में तो लगता है अब यह एक भी गारी देञ जैता है यह जाते हैं लोग नहीं जाते हैं तो बहुत है खड़ाब लगता है बहुत सारे लोग मानते हैं जो इक्स्टर फैट हे वह गल जाता है तो मैं तो अगर मुझे लगे तो गड़म पानी में मैं अभी वह निम्बू अब पीती हूँ और नहीं तो कभी-कभी जो कर ती हो के ऐसे लमन्ती की लेती हूं तो आज मैं आपको दिखाने जारी हूं यू कि मैं लमन्ती ऐसे बनाती हूं वो आप शाम में भी भिभी सकते हो तो वह बहुत ही होता है और टेस्ट भिoug तो मुझे लगता है कि आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा, तो देखते हैं अरे वाँ, सारी क्यों पहने हो तुम आज बिंगोली न्यू येर है ना, शुबन अवर्षो इसलिए मैंने साई तैन लिया वाँ, शुबन अवर्षो तो फ्रेंज आप लोग देख सकते हूं कि मैंने क्या क्या लिया है, ये लेमंटी बनाने के लिए तो मैंने लिया है ब्लैक सॉल्ट और यहां पे जो निम्बू है, मैं ये नीचोर के रख दिया और मैं इसमें डालूँगी हनी, वान स्पून हनी, क्योंकि यहां पे मैं शुगर यूज नहीं करती हूं, तो इसलिए मैं हनी डालूँगी तो आप लोग देख सकते हो कि मैंने यहां पे कप में ले लिया है एक टी बैग, मैं टी बैग से ज्यादा प्रेफर करती हूं, लेमंटी पेना, और जो है कि यह जो हनी है, मैं हनी यूज करती हूं, क्योंकि आप लोग को पता है कि शुगर खाना उतना अच्छा नहीं होता है, तो इसलिए यह हनी मैं यहां पी यूज करती है, तो अभी जो है, इसमें मैं एट करने जानी हूं, गरम पानी, तो ऐसे मैंने एट कर लिया, और इसमें मैं ज्यादा डीप नहीं करूंगी, मुझे हलका थोड़ा सा अच्छा लगता है, तो इसलिए मैं थोड़ा सा ही ड हो गया, अभी जो है, मैं इसमें डालूंगी निम्बू पानी, अभी इसमें डालूंगी मैं थोड़ा सा ब्लेक सॉल्ट काला नमक, और अभी मैं डालने वाली हूँ, यह हनी, तो अभी जैसे आप लोग देख रहे हो, कि मैं ने ऐसे हनी ले लिया, तो एक चमच, तो अभी मैं यह डाल दूँगी, तो बन गया, मेरा लेमन टी, यह सुभे सुभे चाई पीने का मज़ा ही कुछ अलग होता है ना, आज मैं बनाने जारी हूँ, चिली चिकन, और उसके साथ चिकन फ्राइट रैस भी होगा, तो मैं यह फ्राइट रैस के लिए, यह बासमती दो काटोड़ी बासमती रैस मैंने यहा पे लिया है, तो यह बासमती रैस अच्छे से दोने के बाद, मैं अभी चुला पे इसको इसको पकने के लिए तो फ्रेंस यहां पे मैं चिली चेकिन जब मारिनेट कर रही थी तो यहां पे मैंने क्या-क्या डाली वो मैं बोल देती हूं आप लोगों को यहां पे मैंने डाली चिली सॉस, सोया सॉस और यहां पे डाली वीनिगर, सॉल्ट और मैं यहां पे थोड़ा स करती हूं तो सुया सार्स वीनिगर चिली सॉस सेजवन सॉस टॉमेटो सॉस यह सब डाल के मैंने इसको मैंने के लिए छोड़ दिया ठीक है तो यह पूरा डात फ्रिज में था तो ऐसे ही मैं अभी इसको कूक करने वाली हूं और जैसे के आप लोग देख रहे हूं यहां पर म किया है कि कैपसिकम चॉप कर लिया बीन्स गाजर टॉमेटो अनियंस और गार्लिक यह ऐसे ग्रेट करके मैंने छोड़ दिया तो अभी बनाने जारी हूं चिली चिकन तो अभी मैं एट करने जारी हूं रिफाइंड ओल तो इसको मैं अभी गरम करूंगी तो इसके बाद मै मैं एक एक कटके यह जो सबजी है जैसे के अनियंग, कैपसिकम, टॉमेटो यह सब डाल दोंगी तो मैं अभी यहां पे यह प्यास डाल रहते हूं सारी होने के लिए ट्राइंड और ट्राइंड तो मैं चिजिके में एक ट्याल रहती है उसकी मुछ यह पोराद रश्रेंड किने किने जबता है मुछे तो इसकी के लिए ट्राइब नहीं एक यह ज़िए, प्यास व्सका आंद एक उतिने एक तो प्यास हे आखें अभी इसके मैं एक्टेने बाली थोरा साल्ट और सुगर तो अभी मैं यहां इसके थोरा सा चीनी डाल देती हूं और एक्टेने जाने थोरा साल्ट जब चिटन दिया था और नमग नमग दिया था तो अभी ज़्यादा नमग नियां चीनी राप करूंगी अभी जैसा है एक ही रहेगा पिजाने थोरा सा चेज़ने पास अगर चादेने तो तो थोरा सा सॉल्ट यह एड़ कर सकती हो तो अभी मैं एड़ करने हूं जारी हूं इसमें Capsicum आप लोग चाहो तो इसमें red Capsicum और yellow Capsicum भी डाल सकते हो तो मेरे पाच अभी वह अबल अबल महीं है तो इसमें गली वाला Capsicum ही में रीज़ करी और इसे में अभी जालेंगी चमाटर और अगी जालेंगी में जालेंगी में जालेंगी तो अगर पकना है थोरासा युप चाहुंक पानी भी में में जालेंगी तो अब बाद्या में जालेंगी जालेंगी तो आप सब लोग ने देख लिया कि यह अच्छे से पक जाया वह अच्छे से पक जाया तो यह सब अच्छे से पकने के बाद अभी मैं यह सब डाल देखो यह मैं बना रही हो अभी अच्छे से इसको फ्राइब करना है आप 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 इस आप आप बहुत ही अच्छा लग नग रहा है तो फ्रेंट्स मैं तो हम भूल्टी शुभी यहाँ पर डालने के लिए तो मैं ने गुन्च लीज यहां पर कट करने के बाद यहाँ दाल लिया तो अभी इसको अच्छे से पकाना हो तो यह पकड़ा है और इसमें अगर आप चाहो तो मैं मैंने शिन के टाइम थोड़ सा रेडचिली पाउडर भी दिया था तो अगर आप चाहो तो अभी भी आप डाल सकते हो यह आपके इसाप से आप कितना वो खाते हो तीखा खाते हो उसके ऊपर डिपंग करता है तो जैसे के आप लोग देख रहे हो कि चिकन अलरी ओल छोना स्टार्ट कर दिया तो अभी मैं इसमें आड करने वाली हो गर्म पानी तो मैं ठंडा पानी यूज नहीं करती हूं करने के ताइम मैं ज्यादा तर नहीं और वाली पानी के बांढ़ मिवाल जाता है जो इस इलिए मैं अभी इसमें गर्म पानी डालने के बाद इसको अभी lige धोरा सा वेपर में रखेंगे थोड़ा सा और इसको अच्छे cabra Rus कर लिए तो जैसे के आप लोग देख रहे हो ये बॉइलोना स्टार्ट कर दिया तो अभी इसमें मैं ये धकन लगा देती हूँ तो ये तो बन गया ये पक गया पुड़ा तो अभी जो ये एक्स्टर पानी है इसमें वो घटाने के लिए अभी जो मैं डालूंगी इसमें वो है कॉर्ण फ्लावर का पानी तो कॉर्ण फ्लावर डायरेक्ली यहां पर नहीं यूज करना है तो इसमें कॉर्ण फ्लावर में पानी एट करने के बाद उसको इसमें डालना है तो इससे क्या होता है यह जो एक्स्ट्रा पानी है वो खीच लेगा तो अभी मैं यह डालने जा रही हूं तो अभी इसको थोड़ा सा मैं मिक्स कर दूंगी तो अभी ऐसे मैं इसको बंद कर दूंगी थोड़ा सा और थोड़ा सा इसको तो जैसा के आप लोग देख रहे हो यह डालने के बाद जो एक्स्ट्रा पानी था वो कम हो गया और एक बहुत अच्छा सा ग्रेवी मतलब एकार आ रहा है इसमें तो यह कलर भी बहुत अच्छा और इसका स्मेल तो बहुत ही अच्छा आड़ा है हाई फ्रेंट्स तो अभी हम लोग बना रहे हैं चिकन फ्राइट राइस एक चिकन फ्राइट राइस तो अभी हम लोग इसमें वाइट रिफाइंड ओल में बिन्स, कैड़र्स और चिकन इन तीनों को फ्राइट रहे हैं थोड़ा सा हलका से हम लोग फ्राइट कर लेंगे तो अभी इसमें हम लोग एक्स डाल रहे हैं तो यह मेरा स्टाइल का एक्टिकन फ्राइट थे आप लोग चाहे तो पहले एक को फ्राइ करके अलग से रख सकते हैं उसके बाद वेटेबुस को फ्राइ कर सकते हैं पर आज हम लोग के पास अतना टाइम है नहीं पुड़ा जल्दी से हम लोग कर रहे हैं तो सब एकी साथ में फ्राइ करेंगे अच्छे से मिक्स करेंगे तो अभी एक्स और वेटेबल्स रख हो चुका है अब इसमें हम लोग डाल रहे थोड़ा सा रेट चली पाउडर जिसको जितना टीखा पसंद ने वह उतना डाल सकते हैं तो मैं फिलाल इतना ही डाल रहा हूँ जादा नहीं डाल रहा हूँ और उसके साथ मैं इसमें दे रहा हूँ आप लोग भी जितना साथ पसंद करते हैं इसमें आट करना इसके बाद हम लोग इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छा लग रहा है देखने में तो अभी हम लोग इसमें जो बास्मती राइस पहले से जो बॉल करके रखा था तो वह हम लोग दिया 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 इसमें आट कर रहे हैं तो गैस की आच में धीमे करके रखा हूँ तो अभी में सब चावल इसमें डाल रहा हूँ को वह मेरा सबजी है अब इसको में थोड़ा सा मिक्स कर लेता हूँ अच्छे से मिक्स कर लेता हूँ अब इसमें में आट करने जाओंगा स्वया सास और विनिगर तो अभी में इसमें स्वया सास और विनिगर डाल दिया अब में इसको अच्छे से मिक्स कर लोंगा अब दो कर देजा अब लुग को अब इसमें रस दो कर दो कि अब दो कि अब दो कि अब तो थोड़ा सा हाई कर देजाओ थाँ अब लेम को प्राइट राइस है कोई भी ऐसे चाइनिस इटम्स में थोड़ा साय से श्प्रिंग अनियंस डाल के खाने में अलगी स्वाज और मजा आता है और यह चली सिकन के ऊपर भी मैंने श्प्रिंग अनियंस डाल दिया तो इसलिए दोनों का ही वो जो टेस्ट है वो और अबर के आता है तो हो गया रेडी हम लोग का राइस रेडी तो बी सर्वट तो रेडी हो गया हम लोग का एक चिकन राइस अभी इसके उपर जिली चिकन के ऊपर हम लोग डाल रहे हैं स्प्रिंग अनियंस हाई फ्रेंड्स तो रेडी हो गया हम लोग का फ्राइड ड्राइस और चिली चिकन और बहुत जोर के भूख लगे और यह सब यम्मी चीजे उन्हाद देखमें के बाद तो अब्यस्टी भूख तो ज्यादा लगेगा मुझे भी भूख लगे मैं स्टाट करना हूँ आज जो खास है हम लोग का वह है आज तो नौभूगोर शो है तो लेकिन ये बेंगोली नीवियर में हम लोग चाइनीज खाना खा रहे हैं तो वह बहुत ही फणी है तो असर फणी है आप लोग सोचों के बेंगोली नीवियर में ये लोग स्रीचेन और फ्राइडेस क्यों खा रहे है आज आज है हम लोग यह पे बेंगोली स्टाइल पुलाव खाते है या चिकन कौशा खाते है अभी लॉग्ड़न चर रहे है तो सब कुछ का लॉग्ड़न है ये अच्छा बॉलत है तो बहुत जोड़ का भूप लगे लेट मी कंटिनू आप लोग भी देखिये वीडियो और हम लोग को कमेंट करके बोलिये कैसे लगा आपको हम लोग आज का ये बेंगॉली नुए नहों कुछ को special Hindi blog आज specially हम लोग ये ब्लोग पूरा Hindi में किये हम लोग बाखी का फ्रेंड लोग भी इसको सुन सके तो मेरा वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगा तो प्लीस मुझे लाइक कीजिएगा और शेर बेंगर कीजिएगा और सब्सक्राइब काना मत भुले ना So, bye-bye. Stay tuned. Bye-bye. Bye-bye.